नियान की असिस्टेंट उससे शुन के ख़िलाफ़ बातें करने लगती है कि देखो उसे एक्टिंग भी नहीं आती, उससे अच्छी तो तुम कर लेती हो। ये बातें पीछे खड़ी शुन की असिस्टेंट सुन चुकी थी, सीधी जाके उसे बता देती है। अब बदला लेने के लिए शुन जानबूझ के ही सीन्स बार बार शूट करवाने लगती है। स्टेयर से भाग भाग के नियान का तो बुरा हाल हो गया था। ये देख के अब फिर शुन स्माइल करने लगती है। उसने नियान के कुछ सीन्स वगैरह भी काट दिए थे, इवन के शेड्यूल भी चेंज कर देती है। मिसेस ही ने नियान को कॉल की थी। एक्चुअली में ये उसकी मॉम नहीं है, बल्कि नियान उनकी एक एम्प्लॉई ही है। बस वो उसे अब शिंग का यूज़ करके शूज़ैन के करीब जाने के आइडियाज़ ही देने लगी थी। वेल, थोड़ी देर बाद जब उसे शेड्यूल चेंज होने का पता चलता है तो वो सैड हो जाती है। शिंग शुजैन का मेक ओवर करने में बिज़ी थी। ये उससे चोरी चोरी अपनी मेडिसिन ज़्यादा ले लेता है क्योंकि अगला सीन उसका नियान के साथ होने वाला था, सो वो कोई गड़बड़ी नहीं चाहता था। डू से भी उसने एक फेवर मांगी थी। अब वो क्या है उसके बारे में हमें थोड़ी ही देर में पता चल जाएगा। सीन्स में इसने नियान को हक करना था और वो ऐसा कर भी लेता है। रिएक्शन तो कोई नहीं हुआ था, बस मेडिसिन ज़्यादा खाने की वजह से उसकी थोड़ी थोड़ी तबीयत ख़राब होने लगती है, जिसका वो शिंग को बिल्कुल भी इल्म नहीं होने देता। नियान ने शिंग को लाइव स्ट्रीमिंग में आने का कहा था तो वो खुश हो जाती है कि चलो इसकी मुझसे तो नाराज़गी ख़त्म हुई। शुजैन जब शिंग के क्लोज आने की ट्राई करता है तो तब उसकी हार्ट बीट एकदम तेज़ ही हो जाती है, इसलिए वो तो जल्दी से उठती वहाँ से जाने की करती है। शुजैन के बनाए प्लान का डू ने नियान को बता दिया था कि उसने एक बहुत बड़े डॉक्टर से कंसल्ट करके शिंग की इलनेस को क्योर करने का पता लगा लिया है, बस तुम वही करना जो मैं कहूँगी। वो अब थोड़ी अपसेट तो हो जाती है कि अगर शिंग ठीक हो गई तो कहीं वो मेरी जगह ही ना ले ले। इनकी लाइव स्ट्रीमिंग तो स्टार्ट हो चुकी थी। शुजैन को जाते देख के एनगे उसे फॉलो करने लगता है। अब ट्रीटमेंट के अकॉर्डिंग जिसको ही फर्स्ट शिंग ने देखना था वही पर्सन उसकी फ्यूचर में दवा बनने वाला था। ये नहीं चाहता था कि एनगे वहाँ जाए, इसलिए वो इसे इधर ही रुकने को कहता है, पर क्या फ़ायदा। शिंग के पास तो बॉस पहुँच चुके थे, जिन्हें देख के फर्स्ट टाइम आज वो कैमरा के सामने बोल पाती है। उस वक्त शुजैन की शक्ल देखने वाली थी। शिंग जल्दी से आके अपने ठीक होने की गुड न्यूज़ शुजैन को देती है। अब पहले चाहे उसने जितनी ही बॉस के लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट की थी, सबकी भरपाई करने को वो तैयार थी कि मैं बस अब उन तक अप्रोच करना चाहती हूँ। ये सुन के तो शुजैन बहुत जेलस फील करता है कि मैंने क्या सोचा था और ये क्या हो गया। वो बहुत दुखी भी होता है कि मैं इसकी दवा नहीं बन पाया। शिंग तो जल्दी से बॉस को पटाने पहुंच आई थी। वो हैरान कि इस लड़की के आखिर माइंड में क्या चल रहा है।
अभी के लिए वो बात करने के लिए वो उन्हें साइड पे लेके चली गई थी और साथ में खुशी से उन्हें हग भी कर लेती है कि आपकी वजह से मैं ठीक हो पाई, मुझे तो आपको बहुत ज़्यादा थैंक्स कहना चाहिए। अब बॉस तो काफ़ी कंफ्यूज लग रहे थे कि ये क्या बातें कर रही है, उन्हें इसके लेंस फोबिया का पता जो नहीं था। अब अचानक टकराने से यहाँ पे पड़ा सामान उस पर गिरने लगता है कि आगे से बॉस आ जाते हैं। उधर शुजैन फिक्रमंद के इतनी लेट हो गई है, शिंग किधर रह गई, मैंने काफ़ी टाइम से उसे देखा नहीं। ये दोनों इस सारे स्टफ़ के बीच फंस चुके थे। हेल्प के लिए बहुत चिल्लाते तो हैं पर क्या फ़ायदा, कोई उनकी नहीं सुनने वाला था। ये और ही परेशान हो जाते हैं। ये बेचारे अभी वहीं पे ही बैठे होते हैं। इनके शूटिंग के सिलसिले में कुछ लोग आग लगाने पहुंच आए थे। शुजैन को इनकी प्लेस का पता चल चुका था। वो फ़ौरन से शिंग को देखने जाने लगता है कि पता नहीं वो ठीक भी होगी या नहीं। उधर ऑलरेडी बहुत से लोग इकट्ठे हो चुके थे। ये तो अब बिना अपनी परवाह किए आग में घुसने की ट्राई करने लगता है, पर अब जब लोग इसे रोकने के लिए पकड़ते हैं तो इसे कोई एलर्जी नहीं होती। अभी इस बात पे वो कोई ख़ास ध्यान नहीं देता और शिंग को फिर हग कर लेता है। इन दोनों को साथ में देख के बॉस वहाँ से वापस ही लौट गए थे। जिस हॉस्पिटल में शिंग एडमिट थी वहीं पे शिन साहब भी आए होते हैं, उसके साथ शुन भी आई थी। ये दोनों फ्रेंड्स चुपके चुपके से उनकी बातें सुनने लगती हैं। शुन तो इस इंसिडेंट का सारा का सारा ब्लेम शिंग पे ही डालने लगी थी। शुजैन उसे देखने निकल पड़ा था, साथ में एनगे की की भी इसने चोरी कर ली होती है कि वो तो फिर शिंग को देखने जा भी नहीं सकेगा। डू से एप्पल गिर जाता है तो अब शुन इनको देख के फिर वहाँ से चली जाती है। शुजैन अभी इधर आया तो था पर वो आगे से शिंग को मिले बगैर ही उसके लिए लाया फूड वहीं पे रख के चला जाता है। इस बात से शिंग भी हैरान कि उसने आखिर ऐसा क्यों किया। असल में वो बहुत दुखी था कि अगर शिंग के दिल में बॉस के लिए जगह बन गई तो वो फिर क्या करेगा, शायद अब उसे फिर मेरी कोई ज़रूरत नहीं रहेगी। लेकिन खैर फिर भी वो गिव अप तो बिल्कुल भी नहीं करने वाला था कि एक दफ़ा मुझे ज़रूर उस पर ट्राई तो करनी ही चाहिए। मिसेस ही कॉल करके मिस्टर शिन को फैले रूमर्स की खबर देती हैं कि हर जगह नियान और शुजैन को लेके ही गॉसिप्स हो रही हैं। शुजैन ने तो आज पक्का शिंग से लव कन्फेस करने का सोच लिया था। देन वो उसे कॉल मिला के उसके ट्रीटमेंट और अपने दिल की सारी बात का बता देता है कि उस टाइम बस मैं ही तुम्हारे सामने आना चाहता था, पर पता नहीं कैसे वहाँ पे बॉस आ गए। यहाँ पर वो उसे ये भी कहता है कि अगर तुम बॉस को चुनना चाहो तो चुन सकती हो, मैं कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन फिर भी मैं हार नहीं मानने वाला हूँ। वो शिंग से बहुत लव करता था, ऐसे कैसे वो इसे किसी की होने दे सकता था।
वेल अभी तो शिंग ने इसे ही चूज़ किया था, आखिर को वो भी तो इससे लव करने लगी थी। दोनों ऐसे रिलेशन में ही आ चुके होते हैं। जब न्यान और शूजैन की डेटिंग के रूमर्स का इसे पता चलता है तो ये सैड ही हो जाती है। सब तो उन दोनों के कपल्स की उल्टा तारीफ़ ही करने लगे थे कि ये साथ में क्यूट लग रहे हैं। शूजैन उसे अश्योर करवाता है कि वो बात बिल्कुल सच नहीं है, तुम ऐसे टेंशन मत लेना। इंडस्ट्री में भी ऐसी बातें तो हो जाया करती हैं, वो भी उसकी बात पे बिलीव कर लेती है। असिस्टेंट के कहने पे शिंग तो फिर शुन से ही मिलने जा रही थी, क्योंकि खुद ही उसने बुलवाया था। और यहाँ पर जब डू उसे कॉल करती है तो इस बात का वो उसे भी बता देती है। वो भी सरप्राइज़ कि शुन ने आखिर इससे क्या बात करने के लिए बुलवाया है, कहीं कोई गड़बड़ी तो नहीं है। यहाँ पे वो शिंग को डराने भी लगती है कहीं वो तुम्हें नुकसान ही ना पहुँचा दे।
ठीक है।
आखिर को उसका क्रश बॉस शिन पे है तो वो तुमसे जेलिस तो होगी। अभी उसने उसे लाइन पे ही रहने को कह दिया था। पीछे से बॉस खड़े उसकी सारी बातें सुन चुके होते हैं, इसलिए उससे फ़ोन लेके अब उनकी बातें सुनने लगे थे। शून्य जस्ट इसे शिन से दूर रहने का कहने के लिए बुलवाया था और साथ में वार्न भी करती है कि अगर तुम उनके पास गई भी सही तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। अब यहाँ पर ये उसे बता देती है कि मैं तो बस एक मोटिव से ही उनके क्लोज जाने की ट्राई कर रही हूँ, आपको टेंशन लेने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, मैं उनके साथ रिलेशनशिप में बिल्कुल नहीं आना चाहती हूँ। इसके अलावा तो और कोई भी बात बिल्कुल नहीं है। बाद में जब इसे पता चलता है कि बॉस तो इसकी सारी बातें सुन चुके हैं तो ये परेशानी हो जाती है और उनसे सॉरी बोलने लगती है कि मेरे कहने का वो मतलब बिल्कुल भी नहीं था। वह वो इससे नाराज़ नहीं थे।
अब।
वो हैरान के शिंग का आखिर क्या मोटिव हो सकता है। एंड इसी के साथ ही ये पार्ट ख़त्म हो जाता है। Thanks for watching.